शीत सत्र के दौरान अपनी विविध मांगों को लेकर दो मोर्चों ने दस्तक दी है, जिसमें जन बदलाव मोर्चा और रिपब्लिकन इंडिया बेस्ट खोबरागड़े गुट की ओर से अपनी कई मांगों को लेकर आंदोलन किया गया है। इसके साथ ही जब तक मांगे पूरी नहीं होती तब तक आंदोलन जारी रहेगा, ऐसा जन बदलाव मोर्चा के आंदोलनकारियों द्वारा कहा गया है।
आज विधानभवन पर जो है संवैधानिक हक के लिए जन बदलाव मोर्चा का आयोजन किया गया है। कौन सी मांगों को लेकर आज जो है आंदोलनकारी आज विधानभवन पर आए हैं, हम जानेंगे।
जी, मांग तो सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट मांग है वो है इनके पक्के घर, जो अभी तक इन्हें मिले नहीं है। इन्हें अभी तक झूठे आश्वासन दिए हैं नेताओं ने कि बीस बीस तीस, और ऐसा नहीं कि एक से दो साल, बीस से तीस साल, पचास साल लोग जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ पे इनको आश्वासन दिए गए हैं कि इनको इनके पक्के घर मिल जाएंगे, पर अभी तक इन्हें मिले नहीं है। कुछ महीनों से ये नहीं पता अभी बुलडोज़र को क्या हो गया है, वो लगातार सिर्फ लोगों के घर तोड़ने जा रहे हैं। अभी तक के तीन से चार ऐसे ऐसे बस्तियां हो गई है जिनके घर तोड़े गए हैं। पहला एक है सीम टाकड़ी, जिन पे लोगों के विदाउट पुनर्वसन किए उनके घर तोड़ दिए गए। बुट्टी बोरी जो बोला जाता है कि अभी रेलवे की ज़मीन हो गई है, रेलवे की ज़मीन होने पर भी अब भी वो आके क्लेम कर रहे हैं कि वो रेलवे की ज़मीन है, बट इसके पहले लोग जो पचास सालों से रह रहे हैं वहाँ पे घरकुल योजना भी लागू हो चुकी है। लोगों को पैसे भी मिले हैं कि वो घर बनाए गए, बट तो भी उनके आके घर तोड़ दिए गए। ऐसी बहुत सारी और भी बस्तियां हैं। शिव शिव कृष्ण धाम सोसाइटी है जो बहुत बड़ी है, आज उसकी अगर कीमत देखा जाए तो वह हज़ार करोड़ से नीचे नहीं है। और अभी कोई प्राइवेट बिल्डर तीस साल बाद आके बोल रहा है कि वो ज़मीन उसकी है। तुम तीस साल तक कहाँ थे? अगर मेरी ज़मीन पे कोई आके अगर तीन महीने भी है तो मैं तीन महीने में ही आवाज़ उठा दूंगी, तुम्हारे तीस साल बाद तुम्हारी नींद खुल रही है। तो ये सब ये सब बेवकूफ़ बनाया जा रहा है जनता को। इनसे नेताओं से बड़े बड़े बिल्डर्स जो होते हैं नेता उनसे पैसे लेते हैं और ये इन लोगों से इलेक्शंस के पहले इनको झूठे आश्वासन देके, झूठे वादे करके इनसे वोट लिए जाते हैं और इलेक्शंस के बाद इन्हें ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। और ये अभी नहीं, ये पिछले तीस सालों से हो रहा है। अब इनकी मांग एक ही है कि इन्हें कुछ नहीं चाहिए, इन्हें सिर्फ इनके पक्के घर चाहिए। और उससे भी बड़ी बात यह है कि ऐसे बहुत सारी बस्तियां हैं जिन पे आधार कार्ड, उनके जो मूलभूत अधिकार होते हैं वही नहीं मिल पा रहे हैं। कास्ट सर्टिफिकेट जो बोलते हैं वो अभी तक वही नहीं बने हैं उनके। तो कास्ट सर्टिफिकेट ही जब नहीं बने तो उनको बाकी के बाकी के जो जितनी भी योजना है वो कैसे मिलेगी? तो ऐसी ही ऐसी जो सरकार जो है ये ऐसी लोगों को सिर्फ धोखे में रख रही है, बिना योजना, बिना सिर्फ बस उनको रोड पे सड़कों पे छोड़ दिए गए हैं।
तो आज लगता है कि आज जो विधानभवन पे आप आए हो मांग लेकर तो पूरी होगी, और अगर पूरी नहीं होती है तो आगे का कदम क्या होगा?
देखिए, मुझे तो नहीं लगता है कि पूरी होगी। अगर उनको पूरा करना होता तो ये इतने सालों से कर दिए होते। यही है कि मांग तो ऑब्वियसली बात है कि मांगते ही रहना पड़ेगा क्योंकि वो सरकार पे है, बट अभी इनका दिमाग ख़राब हो चुका है, अब ये नहीं सुनने वाले, इनको इनके घर चाहिए। और उससे भी बड़ा है, अब इनको भरोसा नहीं है कोई नेताओं पे, इनको भरोसा अब उनके संविधान पे। तो अब ये संविधान पे भरोसा करके ही अभी आगे बढ़ेंगे।
तो संविधान पे भरोसा है ऐसा कह, कहा, कहा गया है। अब देखना होगा कि इन लोगों को इनके जो है हक वाले घर जो कब तक मिलते हैं। और भी कई मोर्चे इस विधान भवन पर आए हैं, हम वहाँ भी जाते हैं और देखते हैं कि उनकी क्या मांगे हैं। चलिए, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की ओर से जो है राजाभाऊ खोबरागड़े ग्रुप की ओर से आज भव्य मोर्चा निकाला गया है। क्या मांग है आपकी?
हमारी मांगे है मैडम, हम यशवंत स्टेडियम झोपड़पट्टी में आने वाले पचास सालों से रहते हैं। हमारी मांग ये है कि हमको वहीं पे घर बना के दिया जाए। हमारी रोजी रोटी सब वहीं पे है और हमको सब सुविधा, स्कूल, पानी, कमाने का साधन सब कुछ हमारे को मिलना चाहिए। ये हमारी मांगे हैं।
इससे पहले इस मांग के साथ किसी को निवेदन दिया है आपने?
इससे पहले हम आने वाले पंद्रह सालों से निवेदन किया, यहीं पे आते हैं और चिल्ला के चले जाते हैं, लेकिन हमारी मांगे कोई भी नहीं सुनता।
तो आप पंद्रह सालों से यहाँ आ रहे हो, मांग कर रहे हो, लेकिन मांग पूरी नहीं हो रही। इस बार भी मांग पूरी होगी ऐसा लगता है, और नहीं होती है तो आगे क्या करने वाले हो?
अभी तक अभी हम तो ऐसे भी ये करेंगे और आगे तक के हम लड़ते रहेंगे, लड़ लड़ के मर जाएंगे मैडम, लेकिन जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक हम लोग यहाँ से छोड़ेंगे नहीं। और ना ही तो वोट भी देंगे, ना तो कहीं भी कुछ भी नहीं, किसी को भी चुन के नहीं देंगे। पहले जनता का सुनिए, उसके बाद में जनता नहीं तो मंत्री नहीं, जनता नहीं तो कुछ भी नहीं। आवाज दो।
जनता नहीं तो मंत्री नहीं का नारा यहाँ दिया गया है। अब इनकी मांग कब तक पूरी होती है ये देखने वाली बात है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ Kshitija Deshmukh, B C N news Nagpur.